कि आप जो कह रहे हैं कि अगर राजस्थान में राहुल जी की एंट्री हो गई है तो मैं इसके लिए भारतीय जनता पार्टी को बधाई देना चाहूँगा, क्योंकि जितनी congress वाले उनका इंतज़ार नहीं कर रहे थे उससे ज़्यादा कहीं अधिक भाजपा के लोग उनका इंतज़ार कर रहे थे कि अगर वो यहाँ आए और हमारा काम आसान करे। माता जी साथ आनी पड़ेगी, समझे नहीं आप? माता जी की नितांत आवश्यकता है इसके लिए, ठीक है ना जी? बिना तो वो आपको पता ही है, फिर तो और ज़्यादा खेला हो जाएगा, माइनस में नहीं चले जाए congress कहीं। मेले में कल परसों परसों पुरुषकल में मेला मेला चल रहा है सर, वहाँ जानवर बिक रहे हैं, ऊंट, बैल, घोड़े, गधे और खास तौर पे तो खड़के की जो वहाँ जाना चाहिए, उनकी जरूरत ज़्यादा वहाँ पे है।
नमस्कार, रजवाड़ों की नगरी जोधपुर में हूँ और राजस्थान में congress की सरकार वापस आए और उसके बाद rahul gandhi यह ताल ठोक रहे हैं कि ये राजस्थान की जीत के बाद ये तय हो जाएगा कि 2024 में हम धक्का मार करके narendra modi को सत्ता से नहीं देश से बाहर निकाल देंगे। तो हमारे साथ जोधपुर high court के कुछ वकील साहब लोग हैं। सर, राहुल जी आपके स्टेट में आ गए हैं अब घूम फिर करके, और सोनिया जी बहुत दिनों से बीमार रही हैं, कहीं प्रचार नहीं करती। हमारे delhi में विधानसभा चुनाव हुआ उसमें भी उन्होंने प्रचार नहीं किया, बगल में हरियाणा भी नहीं गई, लेकिन बेटा जी के लिए वो आपके स्टेट में आ चुकी हुई हैं और वो कह रहे हैं कि अब हम राजस्थान में पहले वो जो परंपरा है कि पाँच साल में सरकार बदलती है उसे हम तोड़ देंगे, फिर से आएंगे और उसके बाद धक्का मार करके हम narendra modi को देश से बाहर कर देंगे, सत्ता से बाहर और देश से बाहर। जी,
अगर सबसे पहले तो मैं हम राजस्थान की अगर हमारी जो एक नीति है, एक परंपरा है कि मेहमान को अतिथि देवो भव, ऑल ओवर इंडिया भी है, लेकिन राजस्थान में हम इसीलिए प्रसिद्ध है, हम प्रसिद्ध हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, मैंने खुद भी महसूस किया है।
और दूसरी बात ये कि आप जो कह रहे हैं कि अगर राजस्थान में राहुल जी की एंट्री हो गई है तो मैं इसके लिए भारतीय जनता पार्टी को बधाई देना चाहूँगा, क्योंकि जितनी congress वाले उनका इंतज़ार नहीं कर रहे थे उससे ज़्यादा कहीं अधिक भाजपा के लोग उनका इंतज़ार कर रहे थे कि अगर वो यहाँ आए और हमारा काम आसान करे।
हम्म। भाजपा इंतजार कर रही थी, क्यों सर?
भाजपा इंतजार कर रहे थे, जहाँ जहाँ पा पड़े पाँव संतन के वहाँ वहाँ हो बंटाधार। We are waiting for this person. तो मेरा सभी भाजपा वालों से बधाई के लिए मेरा बहुत बहुत बधाई है भाजपा वालों को कि अब भा-, भारतीय जनता पार्टी के जितने भी कार्यकर्ता और नेता है, मेरा उनको ये कहना है कि आपको बहुत बहुत बधाई कि राजकुमार की एंट्री हो गई है, आपका आधा काम आसान हो गया है।
जी जी,
अब आपका काम आधा आसान हो गया। अगर किसी के मन में यह वहम था कि भाजपा की सरकार आएगी या नहीं, तो अब मेरी तरफ से आप गारंटी ले लीजिए कि राजस्थान में भाजपा की सरकार बहुमत से आएगी।
मतलब राहुल जी के आने से बहुमत से आएंगे।
राहुल, राहुल जी के आने।
तो मम्मी भी साथ में आई हुई हैं।
मोस्ट वेलकम. भी नेचुरली क्या होता है, आप, आप कहाँ से पधारे हैं, मैं पूछ सकता हूँ आपसे?
मैं आया हूँ delhi से।
delhi से। माता जी साथ आए हैं?
नहीं, माता जी साथ नहीं आई हैं।
क्यों नहीं आए?
माता जी तो बिहार में हैं।
क्यों, क्यों नहीं आए? मे, मे, मेजर हो और मैच्योर हो, माता जी साथ आनी पड़ेगी, समझे नहीं आप? माता जी की नितांत आवश्यकता है इसके लिए, ठीक है ना जी। बिना तो वो आपको पता ही है, फिर तो और ज्यादा खेला हो जाएगा, माइनस में नहीं चले जाए congress कहीं। तो माता जी तो नितांत आवश्यक है। घोड़े पे आप टांगे पे बैठे हैं, घोड़े के मुंह पे लगाम होती है, ऊंट के नाक में लगाम होती है, तो वो लगाम इसीलिए माता जी लगाते हैं कि कहीं बहुत ज़्यादा कबाड़ा नहीं कर दे मेरा बच्चा। तो माता जी का भी स्वागत है हमारी तरफ से।
अच्छा, इसीलिए आई कि कहीं कबाड़ ज़्यादा ना कर दे।
नहीं, क-, कबाड़ ज़्यादा ना कर दे, कबाड़ तो करेंगे नो डाउट, कबाड़ तो होगा ही होगा। आप, आपने जे हुई राजस्थान की धरा पे पैर रखा, कबाड़ हो गया, लेकिन माता जी इसलिए कि कहीं ज़्यादा खेला नहीं हो जाए, समूल नष्ट नहीं हो जाए congress राजस्थान से।
विपक्ष भी जरूरी है।
वि-, वि-, विपक्ष जरूरी है, विपक्ष के अंदर कुछ आदमी ढंग के हो तो जरूरी है, ऐसे नहीं चाहिए। ये तो विपक्ष है ही नहीं, ये तो भाजपा के आदमी है भाई। मैं कह रहा हूँ ना, मैं तभी तो रा-, भाजपा वालों को बधाई दे रहा हूँ कि राहुल जी की एंट्री होगी है, भाजपा वालों को बहुत सारी मेरी तरफ से बधाइयाँ।
तो गहलोत जी आने क्यों दिया फिर उन्होंने? गहलोत जी ने इनको आने क्यों दिया राजस्थान में?
गहलोत जी की चलती कहाँ है सर? एकमात्र दो ही तो है congress के अंदर, दो लोग जिनके आगे गहलोत जी की नहीं चलती है। गहलोत जी तो खुद पुतली है ना, कठपुतली है गांधी परिवार की। तो गांधी गहलोत जी की हिम्मत नहीं है कि वो सोनिया जी को ये कह दे कि राहुल जी को मत भेजो। और मैं कह रहा हूँ कि भाजपा वाले खुशी और गहलोत जी दुखी है कि राहुल जी यहाँ आ गए, मेरी बनी बनाई कड़ी खराब कर देंगे ये।
गहलोत जी दुखी हैं कि क्यों आ गए ये?
बिल्कुल दुखी है, लेकिन वो क्या करे कि हमारे यहाँ मा-, मारवाड़ी में एक कहावत है कि चोर की मम्मी होती है ना, वो बोरे में मुंह डाल के रोती है कि मेरे घर में चोरी हो गई। अब गहलोत जी किसी को भी कहने की कंडीशन में नहीं है। हो सकता है वैभव जी को कह दे, आप उनका इंटरव्यू जरूर ले लीजिएगा, वैभव जी को बता सकते हैं कि ये मेरी कड़ी खराब करने के लिए आ गया है।
अच्छा, हाँ, खड़गे साहब भी आए हुए हैं।
बिल्कुल सर, अभी पुष्कर में कल ही मेला चल रहा था, मेले में नहीं गए क्या ये? मेले में कल परसों, परसों पुष्कर में मेला, मेला चल रहा है सर, वहाँ जानवर बिक रहे हैं, ऊंट, बैल, घोड़े, गधे और खास तौर पे। तो खड़गे की जो वहाँ जाना चाहिए, उनकी जरूरत ज़्यादा वहाँ पे है, खड़गे जी के वहाँ जरूरत ज़्यादा है सर, पशु मेले में।
इतनी नाराज़गी क्यों है राजस्थान को राहुल जी से?
सर साथ में कोई बुरा करे तो हिसाब से तो आप नाराज़ ही होंगे, खुश तो नहीं होंगे उनके साथ। हमने बहुत कुछ झेला है पाँच साल में, राजस्थान ने बहुत कुछ झेला है, जिनके बारे में आप किसी से भी आदमी से पूछ लीजिए, वो बता देंगे आपको कि क्या कुछ झेला है। वो उसमें, उसमें डीप मैं नहीं, नहीं जाऊंगा कि क्या क्या झेला है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जो बड़े-बड़े नेता आ रहे हैं, तो आप समझ लीजिए कि अगर किसी इंसान को बात से मार सकते हो, गुड़ से मार सकते हो, उसको जहर देने की नौबत कब आती है कि जब वो गुड़ और से नहीं मर रहा हो। तो अब ये जो है ना बड़े बड़े, इसका मतलब congress को दिख रहा है कि सरकार जा रही है, वो एफर्ट्स राजस्थान में लगा रही है।
नहीं, इसलिए भी क्योंकि सोनिया जी ना एमपी गई ना छत्तीसगढ़ गई।
हाँ, तो वो राजस्थान में एफर्ट इसीलिए लगा रहे हैं कि उनको पता है कि राजस्थान में बहुत बुरी कंडीशन से में congress है, इसलिए राजस्थान में congress बहुत बुरी कंडीशन में, इसलिए वो सारे अपने सीनियर लीडर बार यहाँ राजस्थान राजस्थान को फोकस कर रहे हैं।
जी।